Hello dear student, welcome back to our channel RK Centre. दोस्तों आज के वीडियो में मैं Bbmku semester 4 के विद्यार्थियों के लिए एक बड़ा खबर लेके आ गया हूं जो BBMQ के द्वारा जारी किया गया। किसके द्वारा? BBMQ के द्वारा जारी किया गया। और वो खबर मैं आपको बताना चाहता हूं कि आखिर वो नोटिस क्या है जो BBMQ की तरफ से निकाला गया है। जैसा कि आप थंबनेल में देख सकते हो, यहाँ पे लिखा हुआ है विनोद बिहारी विनोद बिहारी कोयलांचल धनबाद, ठीक है। मीन्स BBMQ से ये नोटिस आपका आया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे BBMQ भी लिखा हुआ है और यहाँ पे सूचना भी लिखा हुआ है। तो आखिर ये जो नोटिस है उसमें से किन बातों को बताया गया, ठीक है। और आपका जो 25 नौ 2024 वाले जो विद्यार्थी हैं जिनका AEC का एग्जामिनेशन होने वाला है, क्या उनका एग्जामिनेशन कैंसिल हो चुका है? कि ये नोटिस में क्या बताया गया है, नोटिस में क्या बताया गया? क्योंकि यहाँ पे छोटा सा अक्षर में आपको दिख रहा होगा 25 नौ 2024, ये 25 नौ 2024 की बातें कही गई है, है ना। तो आखिर क्या कहा गया? क्या 25 नौ 2024 को होने वाले एग्जामिनेशन बंद हो चुका है? क्या उसको रोक दिया गया है कि क्या बात है? तो ये बातों को हम लोग क्या करते हैं, विस्तार से जानते हैं, ठीक है। तो चलिए इसको हम लोग विस्तार से जानने का प्रयास करते हैं। लेकिन इसके पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अगर आप लोग AEC पेपर का तैयारी करना चाहते हो तो AEC इंग्लिश और हिंदी की तैयारी मैं खुद करवा रहा हूं, ठीक है। और AEC हिंदी की तैयारी तो मैंने फुल्ली करवा दिया है और मेरे सारे क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में भी मैच कर रहे हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। मीन्स VVI क्वेश्चन का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां से जाकर के आप लोग VVI क्वेश्चन देख सकते हो, ठीक है। तो चलिए ज्यादा देर ना करते हुए मैं आपको ये नोटिस दिखाता हूं और मैं आपको बताता हूं कि आखिर ये नोटिस में कहा क्या गया है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, यह जो नोटिस है आपका BBMQ की तरफ से आया हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे लिखा हुआ है BBMKU, ठीक है। तो आखिर ये नोटिस में बताया क्या गया, ठीक है। ये सूचना है, है ना, बड़ा नोटिस बताया गया है। तो चलिए हम लोग इसको पढ़ते हैं और जानते हैं कि आखिर ये नोटिस में क्या कहा गया है, ठीक है। तो देखिए लिखा हुआ Bbmku semester 4 means Bbmku semester 4 के विद्यार्थियों को बताया जा रहा है, उन लोगों के लिए, ठीक है। कहा जाता है कि Bbmku semester 4 2022 से 26 को सूचित किया जाता है, मीन्स उन विद्यार्थियों को सूचित किया जाता है कि कल, कल मतलब 25 नौ 2024 को पितृ शांति श्राद्ध के पर्व को देखते हुए आप लोग जान रहे होंगे कि हमारे समाज में, ठीक है, एक पिता को शांति देने के लिए, पिता के आत्मा को शांति देने के लिए एक पूजा किया जाता है, जितिया का पर्व किया जाता है, ये आप लोग जानते होंगे इसको, ठीक है। तो इसी पर्व को लेकर के ये बातें कही गई है, इसी को लेकर के ये नोटिस निकाला गया है, क्योंकि लोगों को ऐसा लगता है ना कि ये जो पर्व है वो पूरा नेशनल फेस्टिवल है क्या? नहीं, ठीक है। तो ये जो फेस्टिवल है वो नेशनल फेस्टिवल नहीं है, ठीक है। हम लोग अपने सभ्यता के अनुसार से इसको मनाते हैं, ठीक है। तो वही कहा गया कि 25 नौ 2024 को जो हम लोग का त्यौहार है पितृ शांति श्राद्ध, ठीक है, जिसको हम लोग जितिया का पर्व भी कहते हैं, है ना, इसको देखते हुए यह घोषणा किया जा रहा है कि इसकी कोई सरकारी छुट्टी नहीं है, इसका कोई सरकारी छुट्टी नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि ये अपने समाज का, समाज के द्वारा मनाया गया पर्व होता है, ठीक है, अपने समाज में ये, ये पर्व को मनाया जाता है, ठीक है। इसलिए कहा गया कि आपकी 25 नौ 2024 को होने वाली परीक्षा निरंतर अपने समय पे ही होगी, ठीक है। मीन्स आपका 25 तारीख को जो होने वाला एग्जामिनेशन है वो निरंतर ही चलेगा, ठीक है। आपका एग्जामिनेशन में कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, ठीक है। मीन्स ये जो किसी को लग रहा होगा कि कल जो त्यौहार है उसको लेकर के कहीं बंद होगा एग्जामिनेशन, किसी कहीं रुक गया होगा, तो ऐसी कोई बात नहीं है। आपका एग्जामिनेशन जो है वो निरंतर चलता ही रहेगा। जैसे आपका एग्जामिनेशन था फर्स्ट सिटिंग सेकंड सिटिंग, उसी प्रकार से आपका एग्जामिनेशन होगा, आपका एग्जामिनेशन रुकने वाला नहीं है, ठीक है। और देखिए यहाँ पे ये नोटिस निकाला गया, प्राचार्य के द्वारा निकाला गया था, यहाँ पे साइन भी किया गया चौबीस नौ दो हज़ार चौबीस, कब? चौबीस नौ दो हज़ार चौबीस को ये साइन भी किया गया है, ठीक है। तो ये नोटिस था और इसमें यही बताया गया था कि जितिया का जो पर्व है वो सरकारी छुट्टी के लिए नहीं यार, सरकार मतलब सरकारी छुट्टी इसमें से नहीं यार, आपका एग्जामिनेशन जो है जैसे हो रहा था बिल्कुल उसी तरह से होगा, इसमें से एग्जामिनेशन में कोई इफेक्ट नहीं है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि ये नोटिस को आप समझ गए होंगे, है ना। और मैं फिर से बता देना जानना चाह रहा हूं कि अगर आपको AEC hindi की तैयारी करनी है तो AEC hindi की फुल्ली तैयारी दोस्तों मैंने करवा दिया है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां से आप लोग AEC hindi की तैयारी कर सकते हो। तो इससे रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन होंगे तो मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।